तो आज हम लोग आए हैं चेज रिपब्लिक के कैपिटल पराहा में यह बहुत ही सुन्दर सिटी है जो कि अपने आर्किटेक्ट्चर के लिए जाने जाती है चार्ल्स ब्रिज और यहां के कैस्टल बहुत ही फेमस है और हम लोग अभी जा रहे हैं पैटन टावर देखने जो कि एफल टावर की कॉपी है पर उससे थोड़ा चोटा है अगर आपको बाइक से घूमना पसंद है तो आप यहां पर बाइक भी रेंट पर ले सकते हैं पैटन टावर जाने का रास्ता बहुत ही घूमना पसंद है अगर आप पैदल जाएंगे तो आपको बहुत अच्छे अच्छे लोकेशन से देखने को मिलेंगे तो हम आ चुके हैं यह रहा पैटन टावर यह देखिये मुझे तो यह एफल टावर जैसा बिलकुल भी नहीं लग रहा है पर यह इसी के नाम से फेमस है कि इसको एफल टावर जैसा बनाया गया है पर यहां से जो नजारा दिख रहा है वो बहुत ही जारा खुबसूरत है यहां से आप पूरी पराहा सिटी देख सकते हैं अभी हम अपने रूम वापिस जा रहे हैं वहाँ जाकर थोड़ा सा अराम करेंगे उसके बाद शाम को में आपको सिटी सेंटर में क्रिसमस की कैसी दैयारिया हुई है और वहाँ पर शाम को क्रिसमस डे कैसा मनाया जा रहा है वो मैं आपको बताऊंगी शाम हो चुकी है और हम सिटी सेंटर आ गए है यहाँ पर बहुत सुन्दर क्रिसमस डे का लाइटिंग किया है यहाँ की हर स्ट्रीट पे एक अलग तरीके से लाइटिंग की हुई है और सारी स्ट्रीटे बहुत ही सुन्दर लग रही है तो हम अभी यहाँ की स्पेशल कोन आइस क्रीम ट्राइ करने वाले हैं यह देखिए यह बिल्कुल ही ताजी बनती है इसका कोन भी एकदम ताज़ बनता है बिल्कुल ब्रेट जैसा और आप उसके अंदर अपनी मन पसंद फिलिंग करा कि अधर यह देखिए कितने यूनिक आइसक्रिम लग रही है इसका कॉन जो है वह बहुत ही क्रिस्पी लग रहा है यह देखे कितना थिक ब्रेड जैसा कौन है इस कुछाने में एकदम ब्रेड के साथ क्रीम खा रहे है ऐसी फिलिंग आ रही है चली हम मैं आपको यहां के स्पेशल कैंडी शॉप लेके चाती हूँ यहां की कैंडी बहुत जादा फेमस है तो हम आ गए है यहां की सुईट कैंडी शॉप पे यह दिखिये कितनी कलर फुल कैंडी जैंडी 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 जाते वक्त कैंडी ले जाना पसंद करूंगी कैंडी जैंड है लेड चाहे कि ऐसे यहां किसा काल प्ता है हम मद स्पेशल कैंडी जैंड़ी जैंडी woah अधिसरेगा थाथ तो अब हम जा रहे हैं यहां के फीमास चार्लिज की तरफ और यही रहा चार्लिज, पर हम अब काफी थक चुके हैं और अब इसके आगे का कैस्टल और ये पूरा चार्लिज प्रीज हम कल सुभे गोमेंगे तो मैं मिलती हूँ आपको मेरी नेक्स व्लोग में टेक कियर बाई बाई